It's not a game, it's a rage thing.
Hello friends, कैसे हैं आप लोग? आए मैं आप लोगों के लिए एक new MIUI 13 theme लेकर आ गया हूं, जिसमें MIUI 13 control center का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, कस्टम साइड स्वाइप जेस्चर देखने को मिलता है और ऐसे बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाती है इस थीम में। तो एक बहुत ही कूल थीम होने वाला है जिसे आप पोको, Redmi और Xiaomi devices में ट्राई कर सकते हो। So without wasting time let's jump right into it. तो आप देख सकते हो होम स्क्रीन कुछ इस टाइप का देखने को मिल जाता है। इस थीम में एक ब्यूटीफुल वॉलपेपर है यहाँ पर। और बात करें यहाँ पर जो क्लॉक विजेट की, तो आप देख सकते हो यहाँ पर टाइम के साथ साथ वेदर इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाता है। साथ में यहाँ पर म्यूजिक कंट्रोल्स भी देखने को मिलता है इस विजेट में। और यहाँ पर जो बैटरी का आइकॉन है और जो नेटवर्क का आइकॉन है वो दोनों चेंज हुए हैं स्टेटस बार में। Then icons की बात करें तो आप देख सकते हो कुछ इस टाइप की आइकॉन्स यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। स्क्वेरिश में आइकॉन्स देखने को मिलते हैं। यहाँ पर जो आइकॉन्स हैं ओरिजिनल आइकॉन्स के ऊपर एक बॉर्डर देखने को मिलता है। तो कुछ इस टाइप के आइकॉन्स देखने को मिल जाते हैं इस थीम में। Then बात करें कंट्रोल सेंटर की, तो आप देख सकते हो कंट्रोल सेंटर यहाँ पर ट्रांसलूसेंट डिजाइन के साथ आता है और इसके जो क्विक टॉगल्स हैं ये मुझे काफ़ी अच्छे लगे। यहाँ पर ब्राइटनेस स्लाइडर और जो वॉल्यूम स्लाइडर है आप देख सकते हो ये थर्मोमीटर के स्टाइल में देखने को मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी अच्छे लगते हैं। Then बात करें नोटिफिकेशन पैनल की, तो आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का यहाँ पर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर भी ये ट्रांसलूसेंट डिजाइन के साथ आता है और जो नोटिफिकेशन है कुछ इस टाइप की यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पर जो क्लियर बटन है ये भी चेंज हुआ है। Then अगर हम जाते हैं यहाँ पर सेटिंग्स के अंदर, तो आप देख सकते हो सेटिंग्स का बैकग्राउंड कुछ इस टाइप का यहाँ पर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर एक वॉलपेपर भी देखने को मिलता है, तो एक प्रीमियम डिजाइन के साथ आता है यहाँ पर सेटिंग्स। Then मान लो मैं यहाँ पर जाता हूँ पासवर्ड्स एंड सिक्योरिटी के अंदर, तो आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का यहाँ पर लेआउट देखने को मिल जाता है इस थीम में। और हाँ, इस थीम में कस्टम साइड स्वाइप जेस्चर भी देखने को मिलता है, जो कि जनरली देखने को नहीं मिलता MIUI 13 themes में। और हाँ, ये थीम डार्क मोड को सपोर्ट नहीं करता। मैं अगर यहाँ पर डार्क मोड को ऑन करता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पर डिफ़ॉल्ट कंट्रोल सेंटर देखने को मिलता है, तो डार्क मोड का सपोर्ट नहीं है इस थीम में। Then अगर हम जाते हैं लॉक स्क्रीन पे, तो लॉक स्क्रीन आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का यहाँ पर देखने को मिल जाता है। एक ब्यूटीफुल लॉक स्क्रीन देखने को मिलता है। यहाँ पर एक ब्लर वॉलपेपर देखने को मिलता है और जो क्लॉक विजेट है आप देख सकते हो यहाँ पर लार्ज साइज में देखने को मिल जाता है। साथ में यहाँ पर वेदर इन्फॉर्मेशन और म्यूजिक विजेट भी देखने को मिलता है और साथ में कुछ शॉर्टकट्स भी नीचे देखने को मिल जाते हैं। तो कुछ इस टाइप का लॉक स्क्रीन देखने को मिल जाता है इस थीम में। और यहाँ पर थीम स्टोर में भी चेंजेस देखने को मिल जाते हैं इस थीम में। तो थीम का नाम है बेगल गो ब्लॉक। आप यहाँ पर स्पेलिंग देख के थीम स्टोर पे जाके थीम को सर्च करो, आपको मिल जाएगा। डिजाइनर है यहाँ पर फ्लिकर 404 और इसकी साइज है 51.4 MB। तो ये था एक ब्यूटीफुल MIUI 13 theme जिसे आप पोको, Redmi और Xiaomi डिवाइसेस में ट्राई कर सकते हो। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलना। Thank you for watching this video and keep smiling. This is Anshuman signing out.